Hello everyone, welcome back to my channel Art Of Desi Tadka. आज मैं आपके साथ कुछ स्पाइसी, टेंगी और पेपरी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि एक चाट रेसिपी है, मखाना भेल, फॉक्सनट जिसे हम कहते हैं, उसके साथ हम आज भेल बनाने जा रहे हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसमें क्या इंग्रेडिएंट्स हमको चाहिए होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हमने कुछ फॉक्सनट्स लिए हैं, मखाना, फूल मखाना जिसे हम कहते हैं, 50 ग्राम, और बॉइल्ड कॉर्न लिए हैं, उबला हुआ मक्का, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, ग्रीन चिली, पोमेग्रेनेट, अनार के दाने, एक दो टमाटर कटे हुए बारीक, कच्ची कैरी को बारीक काट लिया है हमने, और कुछ रोस्टेड पीनट्स लिए हैं, भुनी हुई मूंगफली, ग्रेटेड कैरेट यानी कि कद्दूकस किया हुआ गाजर, और बारीक कटा हुआ हरा धनिया, फाइनली चॉप्ड कोरिएंडर, और ये जो है इमली की खट्टी मीठी चटनी है, और ये है धनिया और पुदीने की चटनी। ये जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए होंगे, और इसके अलावा कुछ स्पाइसेस चाहिए होंगे, वो हम आगे देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम भेल बनाने के लिए एक पैन में जो है मखाना को रोस्ट करते हैं। तो उसके लिए एक पैन में एक टेबलस्पून जितना घी ऐड कर रही हूँ मैं, और आप थोड़ा और भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें मखाना ऐड करेंगे, और मखाना को जो है हमने लो फ्लेम पर पकाना है, रोस्ट करना है, और इसको इस तरह से धीरे-धीरे चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट के लिए रोस्ट करना है। जब ये मखाना थोड़े क्रंची हो जाएंगे तब तक हमने इसको रोस्ट करना है अच्छे से। और जब ये रोस्ट हो जाएंगे तो हम गैस की फ्लेम को बंद करके इसके अंदर जो है मसाले ऐड कर रहे हैं। वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, आधा टेबल स्पून रेड चिली पाउडर, लाल मिर्ची का पाउडर, आधा टेबल स्पून चाट मसाला, एंड इसके बाद जो है हम आधा टेबलस्पून आमचूर पाउडर यूज़ कर रहे हैं, आधा टेबलस्पून काला नमक, ब्लैक सॉल्ट, आधा टेबलस्पून भुना जीरा पाउडर, क्यूमन पाउडर, और इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ध्यान रखिएगा कि जो स्पाइसेस हैं, मसाले हैं, वो जले नहीं। और अगर आपको लग रहा हो कि वो स्टिक हो रहे हैं पैन में तो आप थोड़ा घी ऐड कर लीजिएगा। अब ये हम इसको चेक कर लेते हैं, इसको ठंडा भी कर लेंगे। तो चलिए अब हम भेल बनाते हैं। तो उसके लिए एक बॉल ले रही हूँ मैं, और उसके अंदर जो वेजिटेबल्स है सबसे पहले मैं वो ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैं ग्रेटेड कैरेट यूज़ कर रही हूँ सबसे पहले, कद्दूकस की हुई गाजर, ये बॉइल्ड कॉर्न, उबले हुए जो मक्के हैं वो, और इसके बाद जो मैं चॉप्ड टमाटो है वो डाल दूँगी, टमाटर। आप इसमें प्याज यूज़ कर सकते हैं, और कच्ची कैरी।
और बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। आप इसमें फ्रूट्स या अदर कोई भी सब्ज़ी आपको जो अच्छी लगे वो डाल सकते हैं। और इसके बाद जो ये अनारदाना है पोमेग्रेनेट, वो हम डाल देंगे। एंड इसके बाद जो है ये रोस्टेड मूंगफली ऐड कर लेंगे हम। आप विदाउट रोस्टेड जो नॉर्मल मूंगफली है, पीनट्स, वो यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद जो है हम कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा, और कुछ स्पाइसेस हम इसमें भी डालेंगे क्योंकि वेजिटेबल्स में इतना वो चाट मसाला डाल देंगे थोड़ा सा, और थोड़ा सा रोस्टेड क्यूमन पाउडर, जीरा पाउडर भुना हुआ, थोड़ा सा काला नमक, black salt and as per taste थोड़ा सा सॉल्ट भी डाल देंगे, नमक। अब जो है इसमें मैं खट्टी मीठी इमली की चटनी डाल रही हूँ। इसमें भी काला नमक और थोड़ी सी लाल मिर्ची ऐड की हुई है। और ये चटनी मैं डाल रही हूँ धनिया पुदीना की। और ये चटनी जो है गाढ़ी होनी चाहिए कि इस तरीके से। ये हम डेढ़ टेबल स्पून डाल रहे हैं इसमें। और अब इन सबको मिक्स करेंगे। और ये जो धनिया पुदीना की चटनी है, इसको मैंने धनिया पुदीना, हरी मिर्ची, थोड़ा नमक, नींबू और जो भुने हुए चना आते हैं, रोस्टेड चना, उसको डाल के के बनाया है। ध्यान रहिएगा इसमें जो ग्रीन चटनी यूज़ करेंगे वो थिक होनी चाहिए। और ये लीजिए हमारी वेजिटेबल्स रेडी है। अब हम इसमें मखाना ऐड करेंगे और इसको फिर से अच्छे से मिक्स कर देंगे भेल को। इसको अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है सबको, जब तक मसाले, सब्जियां और ये जो मखाना है ये एक दूसरे पे अच्छे से नहीं मिक्स होंगे तो इसका टेस्ट नहीं आएगा। और एक बात का और ध्यान रखिएगा, मखाना आपको रोस्ट करने के बाद ठंडा ज़रूर करना है। और इसको मखाना को हमने बाद में इसलिए ऐड किया है वरना ये सॉफ्ट हो जाएंगे पहले डालने पर सब्जियों में पानी की वजह से, तो हमने मखाना लास्ट में ऐड करना है। ये हमारी भेल रेडी है। अब हम थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और सेब से इसको गार्निश कर रहे हैं और ये हमारी हेल्दी मखाना भेल बनकर के रेडी है। आप भी बनाइए और ट्राई कीजिएगा। और अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। और ऐसी रेसिपीज़ के लिए मेरे साथ बने रहिए। Thanks for watching this video. Thank you so much.